फाइनली एक वीक के बाद One Piece Chapter 1070 के spoilers आ चुके हैं और ये चैप्टर बहुत अमेजिंग होने वाला है कॉज इसमें लूफी वर्सेस लुची तो है ही, बट सेराफिम और डेविल फ्रूट के बहुत से सीक्रेट भी खुलने वाले हैं एंड सबसे बेस्ट तो डॉन से रिलेटेड है, इसलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना। ओके, तो शुरू करते हैं इस चैप्टर के टाइटल से, जो है स्ट्रॉन्गेस्ट ह्यूमंस। अब ये टाइटल सेराफिम से रिलेटेड है, मतलब सेराफिम ह्यूमंस के स्ट्रॉन्गेस्ट अपग्रेड है, क्योंकि वेगापंक ने सेराफिम को आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट्स खिलाया है तो वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं। एंड ये चीज ये भी एक्सप्लेन करती है कि क्यों एसबीआर कुमा के डेविल फ्रूट पावर्स को यूज कर पा रहा था, या फिर कुमा और उसका कुछ अलग सीन हो और दोनों के पावर्स लिंक है ऐसा लग रहा था। लाइक जब इसने अपनी पावर यूज की थी ना तो कुमा की भी ऑटोमेटिकली हो गई थी। Then cover page में वही मैड्स वाली स्टोरी चल रही है तो उसके अकॉर्डिंग होगी, जहां हम पांच साइंटिस्ट को देख सकते हैं जो कि ह्यूमैनिटी और वर्ल्ड के लिए इकट्ठा हुए हैं, जिसमें वेगापंक, सीजर, जज और क्वीन तो है ही, बट साथ में एक वुमन भी है। अब कोई ये मत कहना कि ये लूफी की मॉम है, कॉज हर चीज हम उससे ही रिलेट करते हैं। एंड इवन मेरे माइंड में भी सबसे पहले यही थॉट आया। वैसे इन मैड्स वालों की स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है। लाइक मैं ये जानने के लिए बहुत क्यूरियस हो रहा हूँ कि आखिर ये लोग अलग कैसे हुए एंड क्या ये पहले अच्छे थे, स्पेशली क्वीन। एनीवेज, तो शुरू करते हैं हमारे चैप्टर से, जहां लास्ट टाइम लुच्ची और लूफी की फाइट चल रही थी जो कि अभी भी जारी है, बट लुच्ची लूफी को टच भी नहीं कर पा रहा है। लाइक लिटरली लूफी इसके मजे ले रहा है। एंड भाई अब तो मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर हो गया है कि लुच्ची मेरा रैंकिंग वाला वीडियो डुबाने वाला है। एंड मुझे अब एक परसेंट भी गारंटी नहीं है कि लुच्ची लूफी को छू भी पाएगा, इसलिए अब Kizaru को ही आना पड़ेगा। Then Luffy अपने एक और नए attack Gomu Gomu no Don rocket से अटैक करता है। अब ये अटैक थोड़ा स्पेशल इसलिए है कॉज इसका नाम डॉन रॉकेट है एंड ये जो डॉन वर्ड है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कॉज चैप्टर वन से ओडा सेंसेई हमें इससे टीज कर रहे हैं। Then वानो में भी इसका इंपॉर्टेंस दिखाया गया है एंड जब भी स्टोरी में किसी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर का सीन होता है ना तो ये वर्ड जरूर आता है। तो शायद इस अटैक से ओडा सेंसेई कुछ हिंट दे रहे हो या शायद ये किसी बड़े इवेंट की फॉरशैडोइंग हो। अब मुझे तो लग रहा है कि ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपको क्या लगता है कमेंट्स में जरूर बताना। Then हम वेगापंक को भी देख सकते हैं जो आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट्स के बारे में बता रहा है। अब हम सबको ही पता है कि वेगापंक ने एग्जैक्ट काइडो के डेविल फ्रूट जैसे एक आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट बनाया है जिसे बाद में मोमो ने खाया था, और अब मोमो भी काइडो जैसे एक ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म हो सकता है और उसके जैसे पावर्स भी यूज कर सकता है। तो इस चैप्टर में वेगापंक उन डेविल फ्रूट को बनाने के बारे में बताता है। अगर एग्जैक्टली बोला जाए ना तो वेगापंक उन्हें बनाने में क्या डिफिकल्टीज आती है ना उसके बारे में बताता है। वो सबसे पहले तो जोन डेविल फ्रूट की बात करता है जिन्हें बनाना सबसे आसान है कॉज वो बेसिकली एनिमल्स पे बेस होते हैं, बट मिथिकल जोन को बनाना थोड़ा हार्ड होता है और उन्हें बनाने के लिए स्पेशल एनवायरनमेंट की भी जरूरत होती है। Then पैरामीशिया के लिए बस लीनेज फैक्टर की जरूरत होती है। लीनेज फैक्टर मतलब डीएनए समझ लो, जिसकी हेल्प से आर्टिफिशियल पैरामीशिया डेविल फ्रूट्स बना सकते हैं। लाइक समझ लो डोफ्लामिंगो का डेविल फ्रूट बनाना है तो बस उसके लीनेज फैक्टर की जरूरत होगी। Then Vegapunk लोगिया के बारे में बात नहीं करना चाहता है कॉज बेसिकली उन्हें बनाना लगभग इम्पॉसिबल ही है, बट हमने साबोडी में तो देखा ही था ना कि सारे पैसिफिस्टर्स Kizaru जैसे लेजर्स यूज कर रहे हैं।
अब इसका रीजन ये है कि वेगापंक Kizaru के डेविल फ्रूट को रेप्लिकेट कर चुका है, मतलब उसकी कॉपी बना चुका है, जिसके पीछे एक बहुत ही बड़ी स्टोरी है जो वेगापंक अभी नहीं बताना चाहता है। फिर हम सेंतोमारू को देख सकते हैं जो अभी भी जिंदा है बट नॉक हो चुका है और उसे इलाज के लिए लेकर गए हैं, जिसकी वजह से अब सेराफिम्स पर लुच्ची का कंट्रोल है। अब पता नहीं ये लुच्ची इन सेराफिम्स से कितना स्ट्रांग हो जाएगा, कॉज ब्लैक बियर्ड को भी दो सेराफिम्स के अगेंस्ट थोड़ी डिफिकल्टी तो हुई थी और यहाँ पर तो चार सेराफिम्स है, बट Kizaru भी आ रहा है तो मैं भी उसके आने से पहले लूफी इनको निपटा दे, या शायद लूफी के कमांडर जी सीपी जीरो और सेराफिम्स को हैंडल कर ले। कॉज देखो रॉबिन तो स्टसी को इजीली हैंडल कर ही लेगी, जिनबे और बाकी लोग मिलके मैं भी सेराफिम्स को हैंडल कर ले और सांजी और जोरो काकू और लुच्ची से फाइट करेंगे। कॉज लूफी लुच्ची को लिटरली ओवर पावर कर रहा है तो वो डेफिनेटली Kizaru से ही फाइट करेगा और क्या पता लूफी Kizaru को भी हरा दे। Then हम Kizaru को देख सकते हैं जो कि एक फ्लीट को लीड करके एगहेड आइलैंड पर आ रहा है। अब भाई मुझे बस एक ही बात का डर है कि अगर Kizaru के डेविल फ्रूट की स्टोरी कुछ खतरनाक निकली ना तो गलती सीन हो जाएगा, वो यहाँ भी साबोड़ी जैसा क्लच ना कर दे, जो कि लूफी के gear 5 की वजह से इम्पॉसिबल है। बट साबोड़ी से याद आया कि अगर जोरो वर्सेस Kizaru क्लैश होगा ना तो मजा आ जाएगा। कॉज देखो Kizaru शिप से आ रहा है और जोरो भी थाउजेंड सनी पे बैठा है, तो शायद उनकी फाइट हो सकती है। और Kizaru ने साबोड़ी पे जोरो को बहुत परेशान किया था, तो भाई रिवेंज टाइम। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जोरो Kizaru को हरा देगा, बट अगर क्लैश भी होता है ना तो देखने में मजा आएगा। एंड जोरो स्ट्रॉन्ग तो है ही, कॉज ऑब्वियसली वो र्यूमा के लीनेज से। अब वो कैसे है ना उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो आप चाहो तो उसे यहाँ से देख सकते हो। और हाँ, नेक्स्ट वीक हॉलीडेज की वजह से चैप्टर को ब्रेक है, बट शायद स्पॉयलर्स आ सकते हैं, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो अगर आप उसे मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा देना।